दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग ट्वेंटियथ सेंचुरी के एक बहुत ही फेमस आर्ट मूवमेंट को डिस्कस करेंगे, सिंबोलिज्म। मैं इसको लिटरेरी मूवमेंट नहीं बोल रहा हूं, आप ध्यान देना, मैं इसको आर्ट मूवमेंट बोल रहा हूं। अगर ये सिर्फ लिटरेचर में आता तो मैं इसको बोलता लिटरेरी मूवमेंट। मैं इसको आर्ट मूवमेंट इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये और दूसरे आर्ट्स में भी आया था, जैसे पेंटिंग और म्यूजिक। तो इस वीडियो में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि इसको किसने डेवलप किया, ये फ्रांस से कैसे इंग्लिश में आया और इंग्लिश में इसमें सबसे ज्यादा काम किसने किया था। William butler yeats हम सब जानते हैं। ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। चलिए मैं मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे ये सिंबॉलिज्म क्या था लिटरेचर में। वैसे तो ये एक बहुत बड़ा आर्ट मूवमेंट था, लेकिन लिटरेचर में इसको एक फेमस एस्थेटिक मूवमेंट माना जाता है। अब आपको ध्यान में रखना है कि इस मूवमेंट की शुरुआत मानी जाती है चार्ल्स बॉडलेयर नाम की एक फ्रेंच पोएट थे दोस्तों। उन्होंने फ्रेंच लैंग्वेज में एक पोएट्री का कलेक्शन लिखा था जिसका नाम है इंग्लिश में फ्लावर्स ऑफ ईविल। ये उसका फ्रेंच में नाम है। दोस्तों, इस कलेक्शन को सिंबॉलिस्ट मूवमेंट में सबसे इंपॉर्टेंट वर्क माना जाता है। अब आप ये ज़रूर जानना चाहोगे कि इनको सिंबॉलिज्म की इंस्पिरेशन कहाँ से मिली। तो दोस्तों, एडगर एलन पो जो बहुत ही फेमस राइटर हैं, फेमस अमेरिकन राइटर हैं, जब इन्होंने उनके वर्क्स पढ़े तो बहुत एडमायर किया उनके वर्क्स को। इनका नाम आप नोट कर लो, एक तो ये थे और एक थे स्टीफन मलामे और इनके अलावा पॉल वेरलाइन। कहा जाता है इन तीनों ने मिलकर इस सिंबॉलिज्म की थ्योरी को डेवलप किया था दोस्तों फ्रांस में। तो फ्रांस से ये सिंबॉलिज्म वाला आर्ट मूवमेंट शुरू हुआ है 1860s, 1870s और 1880s के टाइम तक। फिर एक और नाम आपको नोट करना है जिनका नाम है जीन मॉरियस। उन्होंने इस टर्म सिंबॉलिस्ट को कॉइन आउट किया था दोस्तों। इन्होंने एक सिंबॉलिस्ट मैनिफेस्टो लिखा था जिसमें इन्होंने इन तीनों के नामों को मेंशन करते हुए कहा है कि ये तीनों लीडिंग पार्ट्स थे इस मूवमेंट के। अब मैं आपको बताता हूं कि इंग्लिश लैंग्वेज में सिंबॉलिज्म को इंट्रोड्यूस किया था आर्थर साइमंस ने, जब उन्होंने अपना फेमस वर्क लिखा the symbolist movement in literature 1899 में। और इस वर्क के साथ ही इंग्लिश लैंग्वेज में ये सिंबॉलिज्म मूवमेंट शुरू हुआ। इस वर्क ने स्पेशली टी एस एलियट को इन्फ्लुएंस किया और डब्ल्यू बी येट्स को। टी एस एलियट ने तो इस वर्क को लेकर साइमंस के लिए ऐसा लिखा है, I myself owe Mister Symonds a great debt. और William butler yeats का तो सिंबॉलिज्म में बहुत बड़ा नाम है दोस्तों। इनको इंग्लिश लिटरेचर में सिंबॉलिस्ट मूवमेंट का चीफ रिप्रेजेंटेटिव कहा जाता है। लेकिन आप ऐसा मत समझना कि यीट्स का सिंबॉलिज्म फ्रांस से बिलोंग करता है। काफ़ी लोग यही मिस्टेक करते हैं समझने में कि ये यीट्स का सिंबॉलिज्म फ्रांस से बिलोंग करता है, क्योंकि इनको फ्रेंच लैंग्वेज इतनी अच्छे तरीके से नहीं आती। तो फ्रांस से तो इनका सिंबॉलिज्म बिलोंग नहीं करता है, लेकिन आर्थर साइमंस ने जो वर्क लिखा था उससे ज़रूर इनको इंस्पिरेशन मिली थी, ये बात सही है। तो आप अगर जानना चाहते हो कि इनका सिंबॉलिज्म कहाँ से था तो आपको फ्रांस में झांकने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि यहीं के poets specially William Blake, Shelley और रॉसिटी, इन पर बेस था इनका सिंबॉलिज्म। सबसे ज़्यादा एक रशियन ऑथर थी दोस्तों मैडम ब्लावेट्स्की, उनके वर्क्स को पढ़कर इन्होंने जाना एनिमा मुंडी के बारे में। अगर आप एनिमा मुंडी के बारे में जानना चाहते हो तो एक और सेपरेट वीडियो बनाकर मैं बताऊंगा कि एनिमा मुंडी क्या है। तो ऐसे राइटर्स को पढ़ने के बाद में यीट्स बन जाते हैं एक पोएटिक विजनरी, और इन सबसे इंस्पिरेशन लेने के बाद में यीट्स अपनी पोएट्री के अंदर मैजिकल सिंबल्स का बड़ा यूज करने लगे, जैसे विलियम ब्लेक करते थे ना, वैसे ही। इन्होंने डायरेक्टली फ्रांस के सिंबलिज्म के बारे में थोड़ी जाना था दोस्तों, ये पहले से यूज करते आ रहे थे सिंबलिज्म को। बाद में इनको साइमंस से पता लगा कि तुम जो लिख रहे हो ना उसको सिंबलिस्ट पोएट्री कहते हैं। और एक कमाल की बात बताऊं दोस्तों, साइमंस ने ये जो बुक थी ना, इन्होंने जो लिखी थी, ये यीट्स को डेडिकेट की है। हाँ, यीट्स को डेडिकेट की है। यीट्स बोला करते थे सिंबलिज्म के लिए कि सिंबल्स का यूज करने से गूंगी चीजों को आवाज मिल जाती है और बॉडीलेस चीजों को बॉडी मिल जाती है। अब इतना सब कुछ बताने के बाद में मैं वीडियो को समअप करता हुआ बताने की कोशिश करता हूं आखिर ये सिंबलिज्म है क्या। देखो, जो लोग सिंबलिज्म का यूज करते थे ना अपनी पोएट्री के अंदर, वो ऐसा मानते थे कि हमें लंबे लंबे डिस्क्रिप्शन देने की ज़रूरत नहीं है, नरेशंस देने की ज़रूरत नहीं है, आर्ग्यूमेंट्स की ज़रूरत नहीं है। शॉर्ट में लिखो, मिस्टीरियस लिखो, सिंबल्स का यूज़ करो। शॉर्ट में लिखो, मिस्टीरियस लिखो और सिंबल्स का यूज़ करो। सिंबलिस्ट पोएम जब लिखी जाती है तो एकदम शॉर्ट में लिखी जाती है, वो पोएम आपको सोचने पर मजबूर कर देती है और बड़ी मिस्टीरियस टाइप की होती है। टाइम पर एम एल जोला जैसे राइटर्स थे ना, वो डिस्क्रिप्टिव मेथड्स का यूज़ करते थे। तो उनके अगेंस्ट एक रिएक्शन था कि पोएट्री को जितना हो सके उतना हमें शॉर्ट में रखना चाहिए और सिंबल्स का यूज़ करना चाहिए। ये सिंबलिस्ट मानते थे कि हमने कुछ भी नया नहीं किया है, मतलब हमने बहुत कुछ नई चीज़ नहीं ला दी है, बल्कि आर्ट की प्योरिटी जो थी ना उसको वापस, जो कहीं खो गई थी उसको वापस लाए हम लोग। पोएट्री को किसी लॉजिक, किसी डिटेल की ज़रूरत नहीं होती, इन सिंबल्स के थ्रू इनडायरेक्टली कम्युनिकेट करना चाहिए अपने रीडर्स से। साइमंस ने खुद ये कहा था कि ये मूवमेंट लिटरेचर को स्पिरिचुअलाइज करने का एक अटेम्प्ट था। यीट्स को इस मूवमेंट में इसलिए इतना इंटरेस्ट आया या फिर वो इसकी तरफ इसलिए इतना झुके क्योंकि उन्हें मैजिक में बड़ा इंटरेस्ट था। वो अपनी खुद की आयरिश माइथोलॉजीज में भी बड़ा इंटरेस्ट रखते थे दोस्तों। यहां पर एक एडिशनल चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, यीट्स ने 1896 से 1903 तक कुछ एसेज की सीरीज लिखी थी जिसमें उन्होंने सिंबोलिज्म के आइडिया को लेकर अपनी जो थ्योरी थी उसको डेवलप किया था। कब से कब तक? 1896 से 1903 तक। इन एसेज को उन्होंने गुड एंड इविल टाइटल से पब्लिश करवाया था दोस्तों। ये टाइटल भी उन्होंने विलियम ब्लेक से उधार लिया है, ठीक है। यीट्स ने लिखा, यीट्स ने खुद लिखा है अपने एसेज के अंदर, a symbol passes beyond death as it were and becomes a living soul. उन्होंने एक ऐसे लिखा था दोस्तों मैजिक नाम से। उस ऐसे के अंदर इन्होंने सिंबल्स के दो टाइप बताए हैं, दो, दो टाइप की स्पीसीज बताई है। पहले हैं इनहेरेंट सिंबल्स और दूसरे हैं आर्बिट्रेरी सिंबल्स। इनहेरेंट सिंबल्स और आर्बिट्रेरी सिंबल्स। ये कहते थे कि सिंबल्स की अपनी रिचनेस होती है, जो काम सिंबल्स करते हैं ना वो काम मेटाफर और एलेगरी नहीं कर सकते।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूं आपको सिंबोलिज्म का मतलब समझ में आया होगा। ये मैंने लिटरेचर के पर्सपेक्टिव से बात की है दोस्तों। आप चाहो तो मैं इसको दूसरे आर्ट्स पे भी डिस्कस कर सकता हूं जिससे पिक्चर और क्लियर हो जाएगी। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।